डियर स्टूडेंट, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। हम chemistry class twelfth lesson five लेकर चल रहे हैं पृष्ठ रसायन, जिसके कि हम पार्ट टू वाले वीडियो में आ गए हैं। इसमें हम पूरा चैप्टर करवा देंगे। तो ये प्रक्षेपण विधियां हैं, जिसमें आपको हमने पढ़ाया था ब्रेडिंग आर्क विधि या विद्युत प्रक्षेपण विधि, इसको कह सकते हैं आप। इस विधि द्वारा कॉपर, सिल्वर, सोना मतलब गोल्ड, प्लेटिनम आदि का कोलाइडी विलयन पहले बनाया जाता है। देखिए, इससे पहले वाला अगर आप वीडियो ने वीडियो नहीं देखा है तो आप पहले पहला वाला वीडियो देख करके पार्ट वन आइए, तभी आपके पार्ट टू समझ में आएगा। तो इस विधि द्वारा कॉपर माने तांबा, सिल्वर माने चांदी, एक माने सोना, गोल्ड, प्लेटिनम आदि का कोलाइडी विलयन बनाया जाता है। इस विधि में जिस धातु का कोलाइडी विलयन बनाना है, मान लेते हैं तांबे का बनाना है, तो उसी के इलेक्ट्रोड का प्रयोग करेंगे, यानी कॉपर का ही इलेक्ट्रोड का प्रयोग करेंगे। इन इलेक्ट्रोड को जल से भरे पात्र में रखा जाता है। जब विद्युत आर्क उत्पन्न की जाती है तब उच्च ताप पर धातु वाष्पित होकर लगभग एक नैनोमीटर कोलाइडी आकार के कण बनाती है। मतलब क्या करते हैं, जैसे मुझे कॉपर का जो है कोलाइडी विलयन बनाना है तो उसी के हम इलेक्ट्रोड का प्रयोग करेंगे और उसको जल से भरे पात्र में रख देंगे कॉपर के, कॉपर का मतलब इलेक्ट्रोड। और जब हम बिजली विद्युत आर्क उसमें उत्पन्न करेंगे तब उच्च ताप पर जब टेम्परेचर देंगे मतलब करंट देंगे तो तापमान बढ़ेगा, तापमान बढ़ेगा तो धातु वाष्पित होकर लगभग एक नैनोमीटर कोलाइडी आकार के कण बना देगी। काहे के तांबे के ही, अगर मैं तांबे के तार लूँगा, क्योंकि धातु का कोलाइडी विलयन द्रव विरोधी है, अतः स्थायित्व के लिए उसमें के ओ एच मिलाया जाता है। यहाँ पे अपना डायग्राम देख लीजिए, ये ब्रेडिंग आर्क विधि का डायग्राम है। यहाँ ठंड जल में के ओ एच मिलाया गया है क्योंकि विरोधी विलयन है ये, इसमें विद्युत आर्क उत्पन्न की गई है प्लस माइनस से, और ये जो है ठंडा करने के लिए हिमशीत मिश्रण यानी बर्फ़ जो है लगाया गया है। तो आशा करते हैं प्रक्षेपण विधि समझ में आई होगी, जिसमें हमने ब्रेडिंग आर्क विधि बताई है। बोर्ड की तरफ से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको वीडियो को पुनः प्ले करके आप जो है इसे देख सकते हैं। आइए बढ़ते हैं आगे, आइए देखते हैं पेप्टिकरण क्या होता है, पेप्टाइजेशन। तो इस विधि में ताजे बने अवक्षेप में विद्युत अपघट्य मिलाने पर यह किसी एक प्रकार के आयन को क्या करता है, अपनी सतह पर अधिशोषित कर लेता है। देखो दो तरह के आयन होते हैं, धनायन और ऋणायन। तो हमने इसमें बताया कि इस विधि में ताजे बने अवक्षेप में विद्युत अपघट्य जब मिलाओगे तो इस पर किसी एक प्रकार के आयन को, या तो धनायन को या तो ऋणायन को अपनी सतह पर अधिशोषित कर लेता है। इस प्रकार ये आवेशित कण अवक्षेप से पृथक होकर कोलाइडी आकार के कण बना लेते हैं।
यह विधि पेप्टिकरण कहलाती है तथा मिलाया गया विद्युत अपघट्य पेप्टिकारक कहलाता है। आइए एक उदाहरण की तरफ से जान पाएंगे इसको, पेप्टिकरण को। जैसे ये हमारा ए जी सी एल का ताज़ा अवक्षेप था, हमने इसमें विद्युत अपघट्य के तौर पे ए जी एन ओ थ्री यानी सिल्वर नाइट्रेट हमने इसमें मिला दिया। तो ए जी सी एल के ताजे अवक्षेप ने क्या किया, ए जी, ए जी काहे में टूटेगा, A G N O three, A G plus N O three minus, तो प्लस वाले को ए जी सी एल के ताजे अवक्षेप ने क्या किया, अपने सतह पर अधिशोषित कर लिया, सोख लिया, तो बचा कौन, एन ओ थ्री माइनस बचा। तो यहाँ पे देखेंगे ए जी सी एल जो है क्या करेगा, ए जी प्लस वाले को क्या करेगा, धनात्मक साल वालों को अपने पास जो है अधिशोषित कर लेगा। ऐसे ही जैसे हम ले लें यहाँ ए जी सी एल का ताज़ा अवक्षेप और यहाँ एच सी एल विद्युत अपघट्य के तौर पे इसमें मिला दें, तो ए जी सी एल क्या करेगा, फिर सी एल माइनस आयन को अपने ऊपर क्या करेगा, अधिशोषित कर लेगा। तो जब माइनस वाले को अधिशोषित करेगा उस समय ए जी सी एल जो जो ये वाला कहलाएगा, ये कहलाएगा ऋणात्मक साल, क्योंकि इसने जो है ऋणात्मक वाले आयन को अधिशोषित किया है। यहाँ पे धनात्मक वाले को अधिशोषित किया, इसलिए इसको कहेंगे धनात्मक साल, positive salt, this is negative salt. आइए जानते हैं कोलाइडी विलयनों का शुद्धिकरण कैसे करते हैं। विभिन्न विधियों से प्राप्त कोलाइडी विलयनों में प्रायः अधिक मात्रा में विद्युत अपघट्य अथवा विलयशील पदार्थों की अशुद्धियाँ पाई जाती हैं। तो उसको नंबर एक हम शुद्ध कर सकते हैं अपोहन व विद्युत अपोहन द्वारा, डायलिसिस कर सकते हैं अथवा इलेक्ट्रिक डायलिसिस द्वारा। तो कोलाइडी कण आकार में बड़े होने के कारण जंतु झिल्ली में से गुजर नहीं पाते हैं, परंतु इनमें उपस्थित अशुद्धियां जंतु झिल्ली में से आसानी से गुजर सकती हैं। देखो फिर से मैं बता रहा हूँ, जो कोलाइडी कण होते हैं वो आकार में बड़े होते हैं, बड़े होने के कारण वो जो जंतु झिल्ली होती है उसमें से गुजर नहीं पाते हैं, परंतु इनमें उपस्थित अशुद्धियाँ जंतु झिल्ली में से आसानी से गुजर जाती हैं। अतः इस विधि में जंतु झिल्ली से बने एक थैले में अशुद्ध कोलाइडी विलयन को भरा जाता है। क्या करते हैं, इस विधि में जंतु झिल्ली से बने एक थैले में अशुद्ध कोलाइडी विलयन को भरा जाता है तथा उपकरण को चित्र के अनुसार जो है व्यवस्थित करते हैं। हम देखते हैं कि अशुद्धियाँ धीरे-धीरे जंतु झिल्ली से बाहर आने लगती हैं, क्योंकि अभी हमने बताया कि जो जंतु झिल्ली होती है उसमें से कोलाइडी के कण नहीं निकल पाएंगे, अशुद्धियाँ निकल जाएंगी। और जब हम अशुद्ध विलयन को या अशुद्ध कोलाइडी विलयन को उसमें भर देंगे तो अशुद्धियाँ धीरे-धीरे क्या हो जाएंगी, जंतु झिल्ली से बाहर निकल आएंगी तथा कोलाइडी विलयन अंदर जो बचेगा वो शुद्ध बचेगा। यह प्रक्रिया धीमे होने के कारण इसमें विद्युत धारा प्रवाहित कर देंगे, अतः विद्युत अपोहन कहते हैं। विद्युत धारा प्रवाहित कर देंगे, जल्दी से क्रिया हो जाएगी, जल्दी से अशुद्धियाँ बाहर निकल जाएंगी, इसलिए इसे विद्युत अपोहन भी कहा जाता है। तो एक विधि ये हो गई अपोहन द्वारा, डायलिसिस द्वारा। आइए दूसरी विधि जानते हैं।
दूसरी विधि अति सूक्ष्म निस्यंदन होती है, लेकिन हमने जो आपको विधि बताई है this is very most important, अपोहन व विद्युत अपोहन। आइए जानते हैं कोलाइडी विलयनों के गुण। तो विषमांगी प्रकृति के होते हैं, हेट्रोजीनियस नेचर। सभी कोलाइडी विलयन विषमांगी प्रकृति के होते हैं तथा इनमें जो होती हैं दो अवस्थाएं होती हैं, एक प्रक्षिप्त प्रावस्था, एक प्रक्षेपण माध्यम। आइए आगे चर्चा करते हैं। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ये इस चैप्टर में ब्राउनियन गति, यांत्रिक गुण होता है ब्राउनियन गति, ब्राउनियन मोशन। एक वैज्ञानिक थे रॉबर्ट ब्राउन, उन्होंने अति सूक्ष्मदर्शी से कोलाइडी विलयन का अध्ययन किया तो उन्होंने यह पाया, क्या पाया कि विलयन में कण जो होते हैं कोलाइडी कण, वो लगातार अनियमित टेढ़े मेढ़े ढंग से जिगजैग तरीके से सभी दिशाओं में गति करते रहते हैं। यह गति ब्राउनियन गति कहलाती है, क्योंकि वैज्ञानिक ब्राउन ने, रॉबर्ट ब्राउन ने इसका अध्ययन किया था तो उन्हीं के नाम पे इसको दे दिया गया जो है ब्राउनियन गति। बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड परीक्षा की तरफ से। रॉबर्ट ब्राउन ने अति सूक्ष्मदर्शी से जब देखा कोलाइडी विलयनों को अध्ययन किया तो उसमें देखा कि कोलाइडी विलयन के जो कण होते हैं वो लगातार अनियमित टेढ़े मेढ़े ढंग से सभी दिशाओं में गति करते रहते हैं। इसी गति को ब्राउनियन गति कहते हैं। देखो कभी इधर चलता है, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, और इस तरीके से लगातार गति करता रहता है। आइए जानते हैं ब्राउनियन गति का महत्व क्या है। यह गुरुत्वाकर्षण बल का विरोध करती है। जो गुरुत्वाकर्षण बल का मतलब क्या होता है, अपनी तरफ खींचते हैं, लेकिन यह विरोध करती है। इस कारण कोलाइडी कण जो होते हैं पात्र के पेंदी में नहीं बैठते हैं तथा लगातार गति करते रहते हैं। अतः इसी कारण कोलाइडी विलयनों का स्थायित्व बना रहता है। कहने का मतलब भाई गुरुत्वाकर्षण के मतलब से क्या होता है कि कणों को एक नीचे बैठ जाना चाहिए तली में, लेकिन वहाँ ये लोग क्या करते हैं, ब्राउनियन जो कण होते हैं, कोलाइडी कण, वो गुरुत्वाकर्षण बल का विरोध करते हैं, इसलिए वो बैठते नहीं, वो लगातार अनियमित गति करते रहते हैं, जिससे कोलाइडी विलयन का स्थायित्व बना रहता है, यानी वो कोलाइडी विलयन कहा जाता है। विशेषता देखते हैं इसकी क्या है। कणों का आकार जितना छोटा होगा ब्राउनियन गति उतनी ही अधिक होगी। जितने छोटे छोटे कण होंगे उतनी तेजी तेजी से गति करेंगे। यह अंत समय तक बनी रहती जब तक कोलाइडी विलयन रहेगा, जब तक कोलाइडी कण गति करते रहेंगे। ताप बढ़ने के साथ ब्राउनियन गति बढ़ेगी। जैसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो पानी जैसे उबलेगा विलयन तो और तेजी से क्या होगा, जो कण है गति कर पाएंगे। विलयन की श्यानता बढ़ने के साथ ब्राउनियन गति घटती है। श्यानता का मतलब होता है गाढ़ापन। जैसे जैसे गाढ़ा होगा विलयन वैसे वैसे ब्राउनियन गति के कण कम जो है गति कर पाएंगे। तो आशा करते हैं ब्राउनियन गति आपके समझ में आई होगी। आइए चलते हैं वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट topic की तरफ, टिंडल प्रभाव।
दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट है topic टिंडल प्रभाव। वैज्ञानिक टिंडल ने यह बताया कि जब किसी साल, साल मतलब कोलाइडी विलयन में से प्रकाश पुंज को गुजारा जाता है तो उस प्रकाश की दिशा से लंबवत देखने पर प्रकाश पुंज जो है साल में चमकता हुआ नजर आता है, इसे टिंडल प्रभाव कहते हैं। फिर से समझते हैं, वैज्ञानिक टिंडल ने यह बताया कि जब किसी साल, साल मतलब कोलाइडी विलयन में से प्रकाश पुंज को गुजारा जाता है तो उस प्रकाश की दिशा के लंबवत देखने पर प्रकाश पुंज साल में चमकता हुआ नजर आता है, इसे टिंडल प्रभाव कहते हैं। जैसे यहाँ ये देखो, ये आपका हो गया विलयन, यहाँ पे कोलाइडी विलयन हो गया, और यहाँ से तुमने प्रकाश स्रोत दिया तो यहाँ से जब प्रकाश पुंज को गुजारोगे इसमें से तो प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाएगा पानी में से, यानी ऐसे जाएगी एक किरण, एक ऐसे जाएगी, प्रकाश का प्रकीर्णन हो गया तो टिंडल जो है शंकु के आकार का इसके अंदर दिखेगा चमकता हुआ। कोलाइडी कणों का आकार बड़ा होने के कारण ये प्रकाश का क्या कर देते हैं, प्रकीर्णन करते हैं, जिसे टिंडल प्रभाव कहते हैं। अंधेरे में प्रकाश पुंज का पथ एक शंकु के समान दिखाई देता है, जिसे टिंडल शंकु कहते हैं। आइए जानते हैं दो तरीके के विलयन होते हैं, तीन तरीके के वास्तविक विलयन, उसी में एक विलयन का प्रकार है। वास्तविक विलयन टिंडल प्रभाव नहीं दर्शाते हैं क्योंकि इनके कणों का आकार इतना छोटा होता है कि ये प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं कर पाते हैं। अर्थात प्रकाश का प्रकीर्णन कौन करते हैं, बड़े आकार के कण। उदाहरण, आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, किसके कारण होता है, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। धूमकेतु की पूंछ दिखाई देना, तारों का टिमटिमाना, बंद कमरे में एक छिद्र से प्रकाश पुंज का पथ दिखाई देना, ये सब प्रकीर्णन के कारण हो पाते हैं। अर्थात इसमें सब में जो कण होंगे वो विलयन के बड़े होंगे। आइए देखते हैं टिंडल प्रभाव की निर्भरता। टिंडल प्रभाव की निर्भरता का क्या मतलब है कि प्रकाश का जो प्रकीर्णन होता है वो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य के चतुर्थ घात के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये प्रकाश की तरंग दैर्ध्य लैम्डा के चतुर्थ घात के व्युत्क्रमानुपाती होता है। आइए जानते हैं आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है। वायु में उपस्थित धूल के कण कोलाइडी विलयन का उदाहरण है, बिल्कुल सही है। चूँकि नीले रंग की तरंग दैर्ध्य न्यूनतम होती है कम से कम, इसलिए नीले रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, इसीलिए आकाश नीले रंग का दिखाई देता है। आइए जानते हैं नेक्स्ट topic इंपॉर्टेंट, कोलाइडी कणों का स्कंदन या इसका अवक्षेपण या उड़न कह सकते हैं। सभी कोलाइडी कण आवेशित होते हैं। समान आवेश होने के कारण इन कोलाइडी कणों में प्रतिकर्षण होता है।
इस प्रतिकर्षण के कारण कोलाइडी कण दूर दूर रहते हैं तथा सॉल स्थायी होता है। फिर से समझते हैं, सभी कोलाइडी कण आवेशित होते, चार्ज होते हैं, लेकिन समान आवेश होने के कारण इन कोलाइडी कणों में प्रतिकर्षण होता है और इस प्रतिकर्षण के कारण कोलाइडी कण दूर दूर रहते हैं तथा सॉल स्थायी होता है। यदि इन कोलाइडी कणों का आवेश किसी प्रकार से नष्ट हो जाए तो ये कण उदासीन हो जाते हैं तथा पास पास आ जाते हैं। यदि उदासीन कोलाइडी कण हल्के हैं तो विलयन की सतह पर तैरने लगते हैं। इसे उड़न फ्लोक्यूलेशन कहते हैं, यानी जो उड़ने लगते हैं, यानी पृष्ठ पे आ जाते हैं तो उसको उड़न कह सकते हैं, यदि हल्के होंगे तो। यदि ये कोलाइडी कण भारी हैं तो ये नीचे बैठ जाते हैं। यह घटना अवक्षेपण प्रिसिपिटेशन कहलाती है तथा कोलाइडी कणों के उदासीन होने की प्रक्रिया को स्कंदन कहते हैं। आइए जानते हैं कोलाइडी विलयनों के स्कंदन की विधियां। नंबर एक, विद्युत अपघट्य मिलाने पर। जब किसी कोलाइडी विलयन में विद्युत अपघट्य मिलाया जाता है तो कोलाइडी विलयन के आवेशित कण अपने से विपरीत आयनों को अपनी सतह पर शोषित कर लेते हैं तथा उदासीन हो जाते हैं, और उदासीन हो जाते हैं यानी स्कंदित हो जाते हैं। यही क्रिया स्कंदन कहलाती है। कहने का मतलब क्या है, जब किसी कोलाइडी विलयन में विद्युत अपघट्य मिलाओगे तो कोलाइडी विलयन के आवेशित कण अपने से विपरीत आयनों को, अगर प्लस होगा तो माइनस वालों को, माइनस होंगे तो प्लस वालों को अपनी सतह पर क्या करेंगे, चिपका लेंगे, शोषित कर लेंगे, जिससे क्या होंगे, वो न्यूट्रल हो जाएंगे, उदासीन हो जाएंगे, तो उनको कहा जाएगा कि इनका स्कंदन हो चुका है। आइए जानते हैं सबसे इम्पोर्टेंट topic हार्डी शुल्जे का नियम। हर बार पूछा जाता है तो बहुत छोटा है। इस नियम के अनुसार किसी कोलाइडी विलयन का स्कंदन करने के लिए, जब भी हम किसी कोलाइडी विलयन का क्या करेंगे, स्कंदन करने के लिए मिलाए गए विद्युत अपघट्य में सक्रिय आयन की संयोजकता जितनी अधिक होगी उसकी स्कंदन क्षमता भी उतनी ही अधिक होगी। यानी हम जो मिलाएंगे विद्युत अपघट्य तो उसमें जो सक्रिय आयन होंगे, धनायन और ऋणायन, उनकी संयोजकता जितनी ज़्यादा होगी वो स्कंदन क्षमता उतनी भी अधिक होनी, यानी वो, यानी वो उतनी जल्दी से उसको न्यूट्रल कर पाएंगे और जल्दी से वो स्कंदित हो जाएगा। यही कहलाता है हार्डी शुल्जे का नियम। जैसे हम धनात्मक सवाल के लिए बता रहे हैं उदाहरण, एफ आई ओ एच का होल थ्राइस को अवक्षेपित करना है हमको, तो हम क्या करेंगे, तो एफ आई और यहाँ पे सी एन सिक्स की घात माइनस फोर, फिर ये बड़ा है सबसे ज़्यादा, फिर P O four minus three, फिर S O four minus two और फिर सी एल माइनस। ये धनात्मक सवाल के लिए हो गया। ऋणात्मक सवाल को स्कंदित करने के लिए उदाहरण A S two S three है, तो ए एल प्लस थ्री सबसे बड़ा है, फिर एम जी प्लस टू, फिर N A plus. F I C N की होल सिक्स की घात माइनस फोर, इसको कहते हैं फेरोसाइनाइड का आयन। आइए जानते हैं रक्षक कोलाइड।
प्रोटेक्टिव कोलाइड। रक्षक कोलाइड क्या होता है? जो रक्षा करता हो। हम जानते हैं कि द्रव स्नेही विलयन अधिक स्थायी होते हैं, जबकि द्रव विरोधी विलयन कम स्थायी होते हैं। द्रव स्नेही मतलब जो द्रव से लगाव रखते हैं विलयन, वो स्थायी होंगे, जबकि जो द्रव का विरोध करेंगे वो विलयन कम स्थायी होंगे, क्योंकि विलयन के लिए आवश्यक है जल। अतः द्रव विरोधी विलयन में यदि सूक्ष्म मात्रा में विद्युत अपघट्य मिला दिया जाए तो भी वे अवक्षेपित अवक्षेपित हो जाते हैं। देखो पहले से ही विरोध कर रहे थे, अगर वो विद्युत अपघट्य पा जाएंगे जल्दी से वो क्या हो जाएंगे, न्यूट्रल हो जाएंगे और नीचे तली में बैठ जाएंगे। भारी कण जैसे द्रव विरोधी है और ये बाहर वाला द्रव स्नेही, तो ये रक्षात्मक परत है द्रव स्नेही। विद्युत अपघट्य मिलाएंगे। यदि द्रव विरोधी कोलाइडी विलयन में द्रव स्नेही कोलाइडी विलयन मिला दिया जाए, पहले से ये द्रव विरोधी था और इसमें मैंने क्या किया है, द्रव विरोधी कोलाइडी विलयन में द्रव स्नेही कोलाइडी विलयन हमने ऊपर से मिला दिया जाए तो यह द्रव विरोधी के चारों ओर एक रक्षात्मक क्या बना लेगा, परत बना लेता है। अतः द्रव स्नेही कोलाइड एक रक्षक कोलाइड है और जो द्रव स्नेही होता है वो इतनी जल्दी से जो है अवक्षेपित नहीं होता है, तो ये द्रव विरोधी तक जाने ही नहीं देगा, ये रक्षा कवच बन जाएगा। उदाहरण जैसे आइसक्रीम बनाते समय इसमें थोड़ी सी मात्रा में जिलेटिन मिलाते हैं, यह आइसक्रीम में रक्षक कोलाइडी की भांति कोलाइड की भांति व्यवहार करता है तथा शर्करा, बर्फ व दूध के कणों को स्कंदित नहीं होने देती। फिर से समझते हैं, आइसक्रीम जब बनाई जाती है तो इसमें थोड़ी सी मात्रा जिलेटिन मिलाते हैं। जिलेटिन मिलाने से, जिलेटिन क्या है, रक्षी कोलाइड है, ये द्रव स्नेही है, ये रक्षा करेगी किसकी, आइसक्रीम की। यह आइसक्रीम में रक्षक कोलाइड की बात व्यवहार करेगा, अर्थात जो आइसक्रीम के अंदर जो शर्करा की मात्रा है, बर्फ की मात्रा है, दूध के कणों को वो इतनी जल्दी से स्कंदित नहीं होने देता है। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, काली स्याही में बबूल का गोंद मिलाया जाता है, यह रक्षक कोलाइड की भांति व्यवहार करता है। जो काली स्याही पहले आती थी पेन की, उसमें बबूल का गोंद मिलाया जाता है, यह रक्षक कोलाइड की भांति व्यवहार करता है। जो ऊपर से बबूल का गोंद सब वाइट कलर का होता है तथा स्याही में उपस्थित कार्बन के कणों को स्कंदित नहीं होने देता है, यानी उनको इतनी जल्दी से मतलब बैठने नहीं देता है। आइए जानते हैं स्वर्णांक, गोल्ड नंबर किसे कहते हैं। तो द्रव स्नेही कोलाइड की शुष्क अवस्था में, जब सूखा हो द्रव स्नेही कोलाइड में मिलीग्राम मतलब बहुत कम मात्रा, जो कि 10 एम एल मानक गोल्ड साल को एक M L ten percent N A C L विलयन से स्कंदित होने से रक्षा कर सके, गोल्ड संख्या कहते हैं। मतलब एक नंबर फाइंड किया गया, जैसे मानक एक बनाया गया है, 10 एम एल मानक स्वर्ण साल है, तो इसमें कहा गया कि द्रव स्नेही कोलाइड की शुष्क अवस्था में मिलीग्राम मात्रा जो कि 10 एम एल मानक गोल्ड साल को एक M L ten percent N A C L विलयन से स्कंदित होने से रक्षा कर सके, यानी अगर दस एम एल कोई मानक गोल्ड साल है और वो उससे रक्षा कर रहा है कितने से, एक M L ten percent N A C L विलयन से स्कंदित होने से रक्षा कर दे, तो उसको हम कहेंगे गोल्ड संख्या। द्रव स्नेही कोलाइड है कौन कौन, जिलेटिन हो गया, एल्बुमिन हो गया, स्टार्च हो गया। तो जिलेटिन का स्वर्ण संख्या कितनी स्वर्णांक है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो पाँच से जीरो पॉइंट जीरो एक तक। एल्बुमिन का है zero point G one zero, starch का है पच्चीस सबसे ज़्यादा। तो ये पूरा चैप्टर हो चुका है, इमल्सन पायस इसमें से हट गया है चैप्टर से। तो जितना भी था हमने पार्ट टू में कंप्लीट करा दिया है। आशा करते हैं ये पार्ट टू अच्छे समझ में आया होगा। और पार्ट पाँच के बाद में जो सिक्स लेसन है केमिस्ट्री में वो पूरा है, जो थर्टी परसेंट सिलेबस में लेस हो चुका है। हम आगे चर्चा करेंगे लेसन सात की। तब तक के लिए बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। धन्यवाद।